Hello friends, welcome to GMHS study classes. मैं हूं छवि सोनी और फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Gujarati paper pattern. I know थोड़ा सा लेट हो गया है आज बिकॉज़ मैंने जो पहले वीडियो अपलोड किया था उसमें मैंने आपके साथ स्टैटिस्टिक का मॉडल क्वेश्चन पेपर शेयर किया था, बट कुछ स्टूडेंट्स ने कमेंट किया इसलिए मैं गुजराती का अभी अपलोड कर रही हूँ मॉडल क्वेश्चन पेपर। आप देख सकते हैं ये मॉडल क्वेश्चन पेपर है, राइट। इसे आप सिर्फ पेपर पैटर्न के लिए रेफ़र कीजिएगा। ये प्रीवियस ईयर्स के मॉडल क्वेश्चन पेपर है, बट आपका जो पेपर आएगा वो सेम पैटर्न से रहेगा। यानी आप यहाँ पर चेकआउट कीजिए जो सेक्शन ए है, राइट, वहाँ पर आपको जो भी क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे वो आप देख सकते हैं। फोर मार्कर क्वेश्चंस होंगे। स्टार्टिंग में ही आपको आंसर इन डिटेल मिल रहे हैं, यानी जो यहाँ पर क्वेश्चंस दिख रहे हैं आपको ये सारे डिटेल आंसर है फोर मार्क्स के, जिसका वेटेज आप देख सकते हैं एट मार्क्स यहाँ पर दिखाया गया है फर्स्ट टू क्वेश्चंस का। सेक्शन ए आप यहाँ पर देख सकते हैं पूरा प्रोज सेक्शन पे रहेगा, यानी सारे चैप्टर्स रहेंगे। सेक्शन बी जो होता है वो पोएट्री सेक्शन होता है, उसमें पोएम्स रहती है। तो आई होप आप यहाँ पर देखेंगे और अच्छे से समझ पाएंगे क्लियरली। आई होप आप सभी को विजिबल होगा। यहाँ पर आप चेकआउट कीजिए, आपको इंटरनल ऑप्शंस भी मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको थ्री मार्कर क्वेश्चंस मिलेंगे। ये देखिए सिक्स मार्क्स जिसके हो रहे हैं, दो क्वेश्चंस थ्री मार्क के, दो क्वेश्चन हमने देखे फोर मार्क्स के। अब उसके बाद यहाँ पर दो क्वेश्चंस आते हैं टू मार्कर, राइट, दो दो मार्क्स के दो क्वेश्चन, दैट इज़ यहाँ पर टोटल आपका होता है फोर, फोर मार्क्स। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हाफ मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे कुछ, यहाँ पर शॉर्ट होंगे ये क्वेश्चंस, वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस है जिसमें सिर्फ वन वर्ड में आंसर लिखना होता है, उसके हाफ मार्क मिलेंगे। तो यहाँ पर फोर क्वेश्चंस अगर आप इस तरह से अटेम्प्ट करेंगे तो उसके आपको टू मार्क्स मिल जाएंगे। अब सेक्शन बी पे आते हैं। सेक्शन बी का जो फॉर्मेट रहेगा वो आपका पूरा पोएट्री सेक्शन भी रहेगा, सारी पोएम से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके सेक्शन बी में होंगे। इसमें भी आप देख सकते हैं आपको पहले स्टार्टिंग में ही डिटेल्ड आंसर मिल जाएंगे, दो क्वेश्चन डिटेल्ड वाले एट मार्क्स। उसके बाद नाइन मार्क्स का अगेन यहाँ पर पार्ट आता है, टोटल नाइन मार्क्स का, जिसमें आपको आप देख सकते हैं थ्री मार्क का क्वेश्चन है, यानी तीन क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। उसके बाद यहाँ पर चेकआउट कीजिए, नेक्स्ट आपको टू मार्क का क्वेश्चंस मिलेंगे। अब यहाँ पर अगेन थ्री क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करेंगे, इंटरनल ऑप्शंस आपको मिलते रहेंगे। आप इस पेपर से प्रैक्टिस कर सकते हैं, आपका पेपर डिफरेंट होगा, राइट। ये सिर्फ आप पेपर पैटर्न के लिए फॉलो कीजिएगा। वीडियो हेल्पफुल रह रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है या नहीं। अब फ्रेंड्स चेकआउट करते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर हमने देख लिया है हाफ मार्क के क्वेश्चंस अगेन होंगे, four questions for two marks. उसके बाद सेक्शन सी पे आते हैं। सेक्शन सी से आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्रामर का टॉपिक चालू हो रहा है। तो ग्रामर का टॉपिक जो स्टार्ट हो रहा है उसमें टॉपिक्स देख लीजिए कि इस तरह के टॉपिक्स आ सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको पंक्चुएशन मार्क्स यूज़ करने, विराम चिन्ह जिसे हम कहते हैं, तो ये वेटेज चेकआउट कर लीजिए और चाहे तो इस ये जो सेंटेंसेस हैं इनकी प्रैक्टिस कर लीजिए, राइट। सेम पेपर हो ये पॉसिबल नहीं होने वाला है, इसलिए आप इसे प्रैक्टिस के लिए कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट चाहे तो आप ले सकते हैं। सारे सेंटेंसेस हैं और ये सारे ग्रामर के टॉपिक्स हैं। पूरा सेक्शन सी जो है वो इसी पे बेस्ड है। आपको वन वन मार्क्स के, टू टू मार्क्स के ग्रामर टॉपिक्स मिलेंगे। यहाँ पर सारे सेंटेंसेस दिए गए हैं, आप कंप्लीट इसे चेक कर लीजिए। नेक्स्ट सेक्शन डी पे चलते हैं। अब सेक्शन डी पे आपको यहाँ पर पूरे uh, सारे फ्रेजेस दिए गए हैं, यानी आपको यहाँ पर पैराग्राफ्स दिए गए हैं। अब उसमें से आपको क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो वो क्वेश्चंस आपको इस पैराग्राफ में से ढूंढ कर लिखने होंगे। इसका वेटेज आप देख सकते हैं, ये फाइव मार्क का है क्योंकि इसमें फाइव क्वेश्चंस पूछे गए हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर फाइव मार्क का एक और वेटेज है जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये वाला कंप्लीट इसे आपको सॉल्व करना है। इसमें से भी क्वेश्चंस दिए गए हैं, उसके आंसर्स लिखने हैं। फाइव क्वेश्चंस है, आपको पैराग्राफ दिया गया था, अब यहाँ से आपको फाइंड करना था। उसके बाद आप देख सकते हैं नेक्स्ट, उसके बाद आपको विचार विस्तार दिया गया है, हंड्रेड वर्ड्स में लिखना था, फाइव मार्क का है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। सेक्शन ई पे आता है, सेक्शन ई में भी सारे राइटिंग स्किल्स के टॉपिक्स हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। फाइव मार्क्स का राइटिंग स्किल्स आपको दिख जाएगा। उसके बाद आपको एसेज मिल जाएंगे और लास्ट में यहाँ पर आपका पेपर एंड हो जाता है। टेन मार्क्स आपका एसे का वेटेज है। तो गुजराती सब्जेक्ट और लैंग्वेज सब्जेक्ट जैसे इंग्लिश और गुजराती है, तो इन दोनों में आपका ग्रामर टॉपिक और राइटिंग स्किल्स का पोर्शन ज़्यादा रहता है, तो प्लीज़ आप उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। और टाइम भी ये ज़्यादा कंज्यूम करते हैं सारे जो सेक्शन है लास्ट के, सी, डी और ई सेक्शन, ठीक है। तो आप उस तरह से प्रिपेयर कीजिएगा। Best of luck to all of you, ठीक है। कोई डाउट्स या क्वेरीज रहे इस वीडियो से रिलेटेड या इस पेपर से रिलेटेड तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि और भी फ्रेंड्स की हेल्प हो सके। मिलते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.